जैसे ही आप एग्ज़ाम को फिनिश कर लेते हैं, एग्ज़ाम सबमिट कर दिया आपने, अब ये एग्ज़ाम यहाँ ऑनलाइन एग्ज़ाम के ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको नहीं दिखेगा क्योंकि आपने ऑलरेडी उस एग्ज़ाम को फिनिश कर लिया है। तो एक बात ध्यान में रखना है कि आप एक ही एग्ज़ाम को बार बार अटैम्प्ट नहीं कर सकते हैं बिना हमारे परमिशन का। आपको जो एग्ज़ाम एक बार दिया जाएगा उसको आप एक ही अटैम्प्ट कर सकते हैं। अटैम्प्ट करने के बाद वो एग्ज़ाम यहाँ से डिसअपियर हो जाएगा और वो एग्ज़ाम आपके परफॉर्मेंस में चला जाएगा। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे परफॉर्मेंस पे तो वो एग्ज़ाम आपका यहाँ परफॉर्मेंस सेक्शन में आ गया है। यहाँ पे आपको दिखेगा आपका रैंक क्या है, ओवरऑल सारे आपके स्टूडेंट जो जितने एग्ज़ाम दिए हैं, आपका जितना भी मित्र है उन सब ने एग्ज़ाम दिया है, तो उसमें आपका रैंक कहाँ पर है वो सब चीज़ें यहाँ पे दिखेगा। इसके बाद इंपॉर्टेंट क्या है इसमें माइक्रो एनालिसिस, तो आपको बताते हैं कि इसमें माइक्रो एनालिसिस कैसे काम करता है। आप यहाँ पे आप आइए, नीचे आइए, ये दिख रहा है यहाँ का आठ अगस्त को आपने एक एग्ज़ाम दिया है, ये क्वेश्चन है और ये आपका एनालिसिस है। तो इस एनालिसिस पे आप क्लिक करिए। जब आप एनालिसिस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पूरा इंस्टीट्यूट का एक रैंक मिलेगा कि आपने इंस्टीट्यूट पूरा सब लोगों ने जो दिया है उसमें आपका क्या परफॉर्मेंस है और आप जो अपना बैच में दे रहे हैं उसका यहाँ पे क्या परफॉर्मेंस है। इसके बाद यहाँ पे और इसका एनालिसिस में जाइए, यहाँ पे क्लिक करिए। अब यहाँ पे दिखेगा स्कोर, आपका कितना स्कोर है, एवरेज कितना स्कोर है, हाईएस्ट कितना स्कोर है और मैक्सिमम कितना स्कोर है, ये सब चीज़ें यहाँ पे दिख जाएगा। डायरेक्टली एक नज़र में आप देख सकते हैं आपने कितना क्वेश्चन करेक्ट किया है, कितना इनकरेक्ट किया है और कितना आपने अटेम्प्ट नहीं किया है। अगर इनकरेक्ट क्वेश्चन रहता तो यहाँ पर रेड रहता, not attempted किया है आपका येलो कलर का है और जो अटेम्प्ट किया वो ग्रीन कलर का है। अब इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना स्कोर आया है और कितना आपने इसमें समय व्यतीत किया है। इसके बाद और भी चीज़ें हैं, यहाँ पे दिख रहा है total question attempted, correct, wrong, positive mark कितना, ये मार्क एनालिसिस है, कितना आपको नंबर कैसे मिला। माइक्रो एनालिसिस के लिए और आगे जाइए, यहाँ पे क्लिक करिए। अब जो दिखेगा आपको वो इम्पोर्टेंट है। इम्पोर्टेंट क्या है, यहाँ पे टाइम, टाइम मैनेजमेंट आपको ये सिखाएगा। कैसा टाइम, देखिए जीरो मिनट में आपने शुरू किया था और जैसे ऐसा कितना सेकंड कितना मिनट पे आपने कौन कौन से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया। आप देखिए पहले फर्स्ट क्वेश्चन को शुरू किए थे आपने, फिर थर्ड क्वेश्चन को बनाया। फर्स्ट क्वेश्चन में आपको कितना टाइम लगेगा, देखिए यहाँ पे आप आते हैं तो वो दिखता है यहाँ पे पच्चीस सेकेंड, थर्ड क्वेश्चन पे कितना तैंतीस सेकेंड। इसके बाद आपने फिर फर्स्ट ओपन किया, यहाँ पे वो सीक्वेंस दिखा रहा है कैसे कैसे टाइम आपने व्यतीत किया। आपने पहले पहला क्वेश्चन देखा, फिर थर्ड क्वेश्चन देखा, फिर फर्स्ट क्वेश्चन देखा, फिर सेकंड क्वेश्चन को किया, फिर तुरंत आप थर्ड पे आए, फर्स्ट पे आए, सेकंड पे आए, फिर थर्ड पे आए, फोर्थ पे आए। ये आपका एनालिसिस दिखा रहा है कि आपने कौन कौन सा क्वेश्चंस कटे अटेम्प्ट किए हैं, कौन सा समय में आपने क्या किया है। यानी कि पूरा आपका एक घंटा का समय जो आपने सेक्शन ए के लिए दिया है या पूरा ICMR exam के लिए जो दो घंटे का समय आप निकाल रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि आपने क्या किया है पूरे एक घंटे में या पूरे दो घंटे में।
तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है, आप इससे टाइम मैनेजमेंट को सीख जाएंगे। अगर आप डेली इसी तरह प्रैक्टिस करें तो क्या होगा, आपका टाइम मैनेजमेंट सीख जाएंगे कि कौन सा पोर्शन आपका ज़्यादा समय ले रहा है, कौन सा पोर्शन पे कम टाइम में आप अटेम्प्ट कर पा रहे हैं, कहाँ आपको रिवीजन करना है। यही चीज़ें सबसे इंपॉर्टेंट होता है। बच्चे का ये रहता है हमेशा शिकायत कि टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पाता है, इस समय ज़्यादा लग गया इस पोर्शन में और वो पोर्शन छूट, जानते हुए भी छूट जाता है। तो वो चीज़ें यहाँ से नहीं होगा अगर आप यहाँ पे ये काम करते हैं। तो टाइम मैनेजमेंट सीखने के लिए ये एनालिसिस आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो आज नौ बजे रात में आपको आईडी पासवर्ड तो अभी पाँच बजे मिल जाएगा, नौ बजे आपका ओपन हो जाएगा exam. ICMR SARTHI to ICMR batch का पहला टेस्ट है। टेस्ट का टॉपिक क्या है पूरा मैंने रखा है जनरल बायोलॉजी सेक्शन ए का पूरा all to all topic cover हो जाएगा। यानी कि समझिए सेक्शन ए का मॉक टेस्ट है आज। पचास क्वेश्चन रहेंगे, पचास मिनट रहेंगे, आपको अटेम्प्ट करने हैं। ये मैंने मॉक टेस्ट की तरह पूरा सिलेबस इसलिए कवर किया क्योंकि इसका सिलेबस आपको ऑलरेडी नहीं प्रोवाइड किया गया था। तो अभी जो टेस्ट होगा इसके बाद आपको सिलेबस के साथ डेट आपको सेंड कर दिया जाएगा आपकी ईमेल पे, ताकि आप आसानी से उसी टॉपिक को तैयारी कर सकें और उसी टॉपिक का आपका जो माइनर टेस्ट है और मेजर टेस्ट है वो आपका हो सके आराम से। तो अभी आप तैयारी करिए पूरा सेक्शन ए के लिए, रात में आपका उसका टेस्ट है नौ बजे। तो ये आपको कैसा लगा माइक्रो एनालिसिस, आप लोग अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि ये एनालिसिस आपका कैसा लगा या कुछ और इसमें ऐड करना चाहते हैं, कुछ और अगर आपको लेआउट चाहिए तो आप हमें बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर दीजिए। Thank you so much for watching this video. Thank you.